बाजपा सरकार के नव साल सुसासन के रहे हैं, बाजपा सरकार के नव साल गरीब कल्यान के लिए समर्पित रहे हैं आप याद कीजिए, 2014 से पहले देश में क्या स्तिती थी, पूरे देश में जनता प्रस्टाचार के विरद सडक पर उत्री हुई थी कॉंग्रेश सरकार सीमा पर सडके बनाने से भी डरती थी, प्रदान मंत्री के उपर सूपर पावर थी, कॉंग्रेश सरकार रिमोट कंट्रोल से चल रही थी अती गरीबी को समाप्त करने के बहुत नीकट है साथियों, आखिर ये बडलाव आया कैसे? ये बडलाव आया कैसे? ये बडलाव आया कैसे? 50 साल पहले कॉंग्रेश ने इस देश को गरीबी हटाने की गारंटी दी थी और ये गरीबों के साथ किया गया कॉंग्रेश का सबसे बड़ा विश्वास गात है कुछ दिन पहले 15 मई को ही उनकी पुन्यती थी भी थी मैं बैरोसी से खावजी को भी अपनी विनम्रस रद्धांजली अर्पित करता हूं बाई और बहनों आज यहां अजमेर आने से पहले मुझे तिर्थ राज पुश कर जाने का सवभागे मिला हमारे सास्त्रों में ब्रह्मा जी को स्रिष्टी का रचईता कहां गया है ब्रह्मा जी के आशिर्वास से आज भारत में नव निर्मान का दौर चल रहा है केंद्र में भाजपा के नेत्रुत्व वाली एंडिये सरकार के नव साल भी पूरे हो गए बाजपा सरकार के नव साल देश वास्यों की सेवा के रहे हैं बाजपा सरकार के नव साल सुसासन के रहे हैं बाजपा सरकार के नव साल गरीब कल्यान के लिए समर्पित रहे हैं साथियों, देश ने 2014 में सबका साथ, सबका विकास के नए संकल्प का आवान किया था इस संकल्प में राजस्थान ने बहुत बड़ी भूमी का निभाई है आप याद कीजिए, 2014 से पहले देश में क्या स्थिती थी पूरे देश में जनतार प्रस्टाचार के विरद्ध सडक पर उत्री हुई थी बड़े बड़े शहरों में आए दिन आतं की हमले होते थे कॉंग्रेस सरकार सीमा पर सडके बनाने से भी डरती थी महिलाओं के विरूत अपराद चरम पर थे प्रदान मंत्री के उपर सूपर पावर थी कॉंग्रेस सरकार रिमोट कंट्रोल से चल रही थी निड़े होते नहीं थे नीतियां चौपड थी निवेशक निरास्ते युवाओं के सामने अंदकार था जनता से वोट लेकर कॉंग्रेस जनता को ही कोस रही थी बाईयों और भेनों गोर निरासा के इसी माहोल को 2014 में आपने एक वोट से विकास के विश्वास में बदल दिया आज देखिए पूरी दुनिया में भारत का यशगान हो रहा है आज दुनिया के बड़े बड़े एक्सपर्ट ये बोल रहे हैं कि भारत अती गरीबी को अती गरीबी को समाप्त करने के बहुत नीकट है साथियों आखिर ये बड़लाव आया कैसे ये बड़लाव आया कैसे ये बड़लाव आया कैसे इसका जवाब है सबका साथ सबका विकार इसका जवाब है बंचीतों को वरियता साथियों कॉंग्रेस ने पचाथ साल पहले आप देखिए एक कॉंग्रेस की गरंटी वाली आदत आज की नहीं है पुरानी है पचाथ साल पहले कॉंग्रेस ने इस देश को गरीबी हटाने की गरंटी दी थी और ये गरीबों के साथ किया गया इसका बहुत नुक्षान उठाया है साथियों कॉंग्रेस ने किस तरह देश की करोडों महिलाओं और बच्चों के जीवन से खिलवाड किया इसका उधारन कॉंग्रेस के समय चिला टीका करण अभियान है जब कॉंग्रेस की सरकार थी तो देश में टीका करण का दाइरा सिरफ साथ प्रतिशत के आसपास ही पहुँच पाया था उस समय कॉंग्रेस के शासन के काल में सो में से चालीस गर्भवती महलाए और बच्चे ऐसे होते थे जीने जीवन रक्षक टीके नहीं लग पाते थे अगर कॉंग्रेस सरकार होती तो देश में टीका करण की कवरेज सो प्रतिशत होने में चालीस साल और लग जाते और कितनी पीडिया बिच जाती आप कलपना कर सकते हैं कि जीवन रक्षक टीकों के ना लगने से देश में कितनी बड़ी संख्या में गरीब महिलाओं और बच्चों को अपने जीवन से हाथ धोना पड़ता राजस्तान के भी ऐसे लाखों बच्चों और महिलाओं को बताने का काम बीजेपी सरकार ने किया है साथ्यों हम सभी ने अपने बच्चबन में अपनी मा को लकडी पर खाना बनाते देखा है लकडी पर खाना बनाने की विज़ा से जो धुवा निकलता था वो हर महिला के जीमन पर संकट लाता था देश की महिलाओं की ये परिशानी भी कॉंग्रेस को कभी नजर नहीं आई कॉंग्रेस सासन में एक गैस कनेक्शन पाने तक के लिए इधर उधर दोड़ना पड़ता था सीफारी से लगवानी पड़ती थी इसलिए 2014 तक सिरफ 14 करोड लोगों के पास ही गैस कनेक्शन था हम अगर कॉंग्रेस सरकार की स्पीड से चले होते तो देश के कौने कौने में गैस कनेक्शन पहुंचने में 20 साल और लग जाते यानि बीना गैस कनेक्शन के एक पीडी और गुजर जाती मुझे ये स्थिती स्विकार नहीं थी इसलिए ही पिछले नव साल में बीजेपी सरकार ने देश के 19 करोड से अधिक लोगों को गैस कनेक्शन दिया है इस गैस कनेक्शन ने महिलाओं को स्वास्त भी दिया है और सुविधा भी दी है साथियों पानी की एक एक बुंद की कीमत राजस्तान के मेरे भाई बहन अच्छी तरह जानते हैं हमारे देश में 2014 तक 18 करोड से जादा ऐसे परिवार थे जहां नल से जल नहीं आता था पाइप से पानी का कनेक्शन ही नहीं था बीजेपी सरकार ने बीते तीन साल में नव करोड लोगों को पाइप से पानी के कनेक्शन से जोड़ा है अगर कॉंग्रेस की सरकार होती तो उसे यही काम करने में बीज साल और लग जाते हैं जब सगट हल करने में पानी से जुड़ी चुनोत्यों को समाप्त करने में कॉंग्रेस सरकार कभी आगे बढ़कर काम नहीं करती कॉंग्रेस को सिरफ जूट बोलना आता है और आज भी कॉंग्रेस यही कर रही है साथियों कॉंग्रेस ने वीरों की इस धर्ती और यहां के वीरों के साथ भी हमेशा धोखा किया है एक कॉंग्रेस ही है जो चार दसक तक बन रैंक बन पेंशन के नान पर हमारे पुर्वस सैनिकों से बिश्वास गात करती रही कागजों पर सिरफ पांसो करोड रुपिय रखकर कॉंग्रेस कहती थी कि वो वन रैंक बन पेंशन लागू करेगी जबकि इसके लिए हजारों करोड रुपियों की जरूर थी बाजपा सरकार ने न सिर्फ वन रैंक वन पेंशन को लागू किया बल्कि पुर्वस सैनिकों को एरियर पी दिया वन रैंक वन पेंशन लागू हने के बार अठारा हजार करोड रुपियों से ज़्यादा की रासी एरियर के तोर पर पुर्वशनिकों को मिली है इसका अलाभ राजस्तान के भी करीब करीब 2 लाँघ पुर्वशनिकों को मिला है वन रैंक वन पेंशन लागु होने की वज़े से देश के पुर्वशनिकों की जेब में अब तक करीब 65 65,000 करोड रुपिया गया है, 65,000 करोड रुपिया दोस्तों, आप कलपना कर सकते हैं, कहां कॉंग्रेस के 500 करोड रुपिये और कहां बीजेपी सरकार के 65,000 करोड रुपिये अगर बीजेपी सरकार ना होती, तो पुर्व फोजियों को आज भी, वन रैंक, वन पैंसन का इंतजार ही करना पड़ता साथियों, कॉंग्रेस की गलत नितियों का सबसे ज़्यादा नुक्सान अगर किसी को उठाना पड़ा, तो वो देश के छोटे किसान है छोटे किसानों की जरुवत पर, छोटे किसानों की मदद करने पर, कॉंग्रेस ने कभी त्यान नहीं दिया ये भारतिये जनता पार्टी है, जिसने पहली बार छोटे किसानों की मुश्किलों को समझा, उनकी परेशानी दूर करने की कोशिश की हमने छोटे किसानों के हितों को ध्यान में रख कर पिछले नव वर्ष में किसी बजेट में लगपक छे गना वृद्धी की है छे गुना वृद्धी भाजबा सरकार में पहली बार किसानों को लागत का डेट गुना समर्थन मुल्डता हुआ पहली बार किसानों को बैंक खाते में उनकी उपज का पैसा मिलना सिनिश्चित हुआ पहली बार किसानों को इन नाम के रुप में राष्ट्रिय मंडी मिली है पहली बार किसी फ़तल बिमाई वजरा से किसानों को सबालाग करोड रुपिय से अधिक का मुआवजा मिला है पहली बार अभियान चला कर किसानों को बीजों की 2000 नई वराइटी दी गई है पहली बार पशु पालोकों को मचली पालोकों को उसको किसान क्रेडिट कार्ड की सुविदा मिली है पहली बार युरिया की काला बाजी रुकी है निम कोटी होने का फाइदा किसानों को मिला है पहली बार किसानों को लिक्विड नेनो युए जैसा मेड़ी इन इणिया उत्पाथ मिलाई आ है पहली बार अभ्यान चलाकर देश के 11 करोड किसानों को 11 करोड से भी सार हेल कार दिये गए हैं पहली बार किसानों के लिए पीम किसान सम्मान निदी जैसी योजना शुरू हुई है पहर इसके तहट अभी तक ग्यारा करोर किसानों को करीब डाई लाग करोर रुपिय मिल चुके हैं साथ को ये बीजेपी की हिस्तरकार है जिसने गेहू और जान की खेची के अलाबाभी किसानों को आए के दूसरे सादनों पर और ज़्यादा काम किया है पहली बार देश में डालों का उत्पादन बढ़ाने और MSP पर दलहन की खरीद के लिए इतना बड़ा भ्यान चलाये गय बड़ा अभ्यान चुरू किया गया पहली बार शहत का उत्पादन बढ़ाने और उसके निर्यात के लिए भी बिजेपी सरकार ने विशेद मिशन चलाया पहली बार ज्वार बाजरा जैसे भारत के स्री अन्नकों बेश्विक पहचान देने का प्रयास हुआ पहली बार किस चलाया मिशन अन्हादनी सरकाब ने मोटे अनाज वुगाने वाले देस के ठाइक करोड किसानों की चंता की है भारत के प्रयास के ही हो kapya पहले दोहजार तेज़ह को मोटे अनाज कंथरवास त्यारिये वर्श गोषित किया इन सब का फायदा यहां राजस्तान के किसाने को हुआ है इस जेत्र के किसानों को हुआ है